तो हेलो दोस्तों कैसे आप लोग मेद आप अच्छे से होंगे डॉक्टर राम मनर्लो यह अवद इडियोस्टी बीएड फस्ट इयर और स्रीज और बीएड फस्ट इयर पेपर टू इसके कुछ यह इंपड़ेन कोशन्स कोई बड़ेन कोशनी एक अपने आसान से सब्सब्सुन समझेंगे ताकि चीजें आपको अच्छे से समझ में और आप अपने सब्सब्स लिख सकें तो चलिए एक से पांच कोश्टिन्स हम और टी देख चुके हैं तो इस वीडियो में हम देखेंग है वो पढ़े कि समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट है इसलिए आपको पहले समझना पड़ेगा कि अधिगम या सीखने के सहचारी सिधान्त को मनुविग्यानिक उन्हों ने क्या किया पहले उन्होंने एक कुट्ता लिया कुट्ते को वो जब भी खाना देते तो कुट्ते के क्या किया कि कुट्ते को एक बार घंटी बजाई तो भाई घंटी बजाने से कुट्ते के मुव से लार तो निकलेगा नहीं अब कुट्ते को जब भी खाना देते थे पालाओ जी खाने के साथ साथ घंटी बजाते थे तो कुट्ते का लार निकलता था यहाद यहां से देख गा उसके उसका एक संबंद अस्थापित हो गया गंटी से और एक दिन क्या हुआ पावलाव ने बीन खाना दी गंटी बजाई तो कुट्टे के मूझ से सलाईव जानी के लार निकलने लगा तो क्या हो हो इसी सिधान को सहचे सिधंत कहते हैं ठीक है आफ सब दों को समझिए देंकि सहचे सिधान से अभी प्राएं उन सिधान तोज से है जो मानव वह düşün करता है जो कि इ hanno कि खिता है या वहובistes और ऐसे मानों के उपस्तितिक कारण उन से सीखने की किरिया का सहचर या स्थापित हो जाए समझ मैं आरी बात जैसे डौगी का घंटी के साथ सहचर या स्थापित हो गया वही बात की जारी है हैं कि वा परस्तिटी ऐसी थी की ख Stevens hemyan सो जा जाए और उनके दोला सीखने की लिएप अठी आरी बात इसी सिधान्त को क्या कहते हैं अधिज़ में 100 दोते हैं अभ इसके प्रस्थिती से अपना साचर अस्थापित करें संबंद अस्थापित करें अब यहां पर सवाल यह है कि यह कितरे प्रकार में है तो यह तीन प्रकार में है पहला अनुकूलित अनुकूरिया का सिदान मतलब क्लासिकल कंडिशनिंग थेरी और पॉपलो की जित थीरी का मैंने यहाँ पर 간ान यही इसी शीडिक कोंकूले क्लासिकल कंडिशन थीरी त्वी कहते हैं धुब्लिक तीरी इसको स्टिम्लेस रिस्पॉंस सेरी भी कहते हैं जो कि थॉन डाइक ने दिया था बिली परियोग करके उसको यह भी उसी का एक क्या है भाग है और देखें तीसरा है पुनर बलन सिधान्त यानि कि रैंस्पॉर्श्मेंट थीरी समझ में अगई बात तो यह अधिकम के स साचेर्स फिदानत को तीन भागों में बाटा गया है ठीक है तो यह हुगया प्रस्ट संक्याच है छलते हैं प्रस्ट संक्यास साथ की तरफ संक्यास यह वंसानो करम प्रकुडिया से आप क्या समझते हैं। तो देखें कि इताब स向ह बद solchen की कि औरो मैं आसे बताऊं गाग पुर्व जो माता पिता से मिलता जूडता है यानि अपने माता पिता की सारडिक और मांसी को बराप्त होते हैं समझ मैं यह बात जैसे माता पिता है वैसे उनकी संताने होती हैं इसी को हम वंसानुकरम या अनुवानसिक्ता पैत्रिक्ता वंस प्रंप्रादी के नामों से पुकारते हैं वंसानुकरम व्यक्ति की जर्मजात विस्ष्थाओं को पूर्ड योग कहा जाता है अच्छा यह ऐसी बात नहीं है कि कप्रेथ कि अकर्ब्स करूंप tv आप देंगे Gordon मिलते हैं कुछ गुड मिलते हैं कभी-क और कभी-कभी कुछ ज्यादा ही सिमिलार्टी कि होती है ठीक है अब चलिए अगला प्रशन देखते हैं रशन के 8 और प्रसमें क्याई होती है व्यक्ति आवस्थाय होग्तिन दॉक्तरर औरलेस्ट जोन्स कि चारहें वस्ता होती यह पफिशु सा वस्ता है वह सकति जन्वाश्त से पाँछ बचयों को द्वास्था तसा मैं वास्ता यह किसी में गया है उपड़ा देखन के दहरा थोस्तों आभी प्रेरेड़ा क्या आभिए तो motivation अब आप बताएं motivations क्या होता है motivation ऐसी चीज़ किसी को motivate करना अभी प्रेड़ना देना या फिर ऐसे कहते हैं किसी को चढ़ा देना मतलब किसी बच्चे को चढ़ा दो मतलब मोटिवेट कर दो तो बंदा कहीं जाके जगड़ा कर लेता है कुछ भी कर सकते हैं मतलब उसके अंदर एक उत्तेजना आ जाती है यही तो यहां पे लिखा गया है कि अभी प्रेड़ा का साधारार और साब्धिक अर्थ की अनुसार हम किसी भी उत्तेजना को प्रेड़ा कह सक हो सकते हैं आपने देखा होगा यहां पर लिखाया कि इस प्रकार की उत्तेजना आंत्रिक बाहें को मतलब यह हैं कि आप कभी कभी सेल्फ मोटिवेटेड़ हो सकते हैं अभी जैसे मान लीजिए आप लेटे हुए हैं मुबाइल चला रहे हैं तो आपको अपने अंदर होग मतलब सेल्फ आपको मोटिवेशन मिले तो इसको आंत्रिक अभी प्रेड़ा कहते हैं या फिर मान लीजिए आप लेटे हुए आपकी घर से कोई मेंबर आया और आपको क्या दिन बर पड़े रहते हैं तो आपको आपको अभी प्रेड़ा मिले तो आंत्रिक कोई बाहरी है कि प्रेड़ा कारे को आरहम करने जारी र constitutes करने की ठर्किरियर ठीक है किसी कार को स्टार्ट कर सकती है उससे कनियमित करने की प्रक्रिया है अभी प्रेड़ा ठीक अभी प्रेड़ा को आप समझ सकते अगर आप जीम जॉइन करना चाहते हैं तो इसके लिए आपके मोटिवेशन मोटिवेशन मतलब हर चीज में जरूरी है चलिए प्रशने संगे 10 देखते हैं अंतर द्रिष्टी या सूजबूच के खुआ है ठीक है इसको अंग्रेजी में गेस्टाल सिधान्ट भी कहते हैं यह सीधान्ट वास्तों में है क्या यह सिदान्ट यह है कि देखे इनसान कोई भी काम जब सीखता है अब यहां पे देखिए हम अपने जीवन में कुछ कारे करते हैं बलकि हम अपने आप सीख लेत जीने नहीं दो दूसरे के दवरा करता हुए देखते हैं कि सीखते पर अपने चस्ति कि सीख जाते हैं किसक्तिती के वास्तों में अंतर दृष्टिή या सूजबूच का सिदान्ग कहते हैं यही इसका सारा है अब इसको कोलर ने वन मानूस पर परयोग किया एक चिमपैजी पर परयोग करके यह सिद्ध किया कि इनसान प्राडी सूजबूज या अपनी लक्षे की प्राप्ति कर सकता है कैसे देखिए मैं आपको दिखाता हूँ उनोंने क्या किया 이 कमरे में एक पिजडे में एक चिमपैजी को बंद कर दिया और यह बहुत IMPORTANT आक्सर फुछा जाता है कि कोलर का सोज tomorrow का सिद्ध को वैख्य करी उनोंने इक कमरे में एक चिमपैजी को बंद कर दिया च्रीक है उस चिमपैजी का नाम था सुल्तान अब उपर उन्होंने एक केला लटका दिया और उस कमरे में छोटे-छोटे बॉक्स इधर-उधर बिखरे पड़े थे अब वो चिंपैंजी को भूख लगी और वो केला खाने का परियत न करता लेकिन उसके पहुँच से केला बहुत दूर था तो फिर चिंपैंजी ने क्या किया पहले एक के उपर एक बॉक्स रखा फिर एक और बॉक्स रखा और उस पे चड़के केला खाने का परियत न किया तो देखिए इसमें क्या हुआ यह चिंपेन्जी ना कभी पहले किसी से देखा था या उस अपनी सूजबूझ से चीज़ें सीख गया कि ऐसा करेगा तो इससे केला मिल गया है और इसी चीज़ को हम अंत्र दिस्ट ही या सूजबूज का सिधानत कहते हैं ठीक ही दोस्तों उम्मीद है समझ में आएगी बात करते हैं पाउलो की क्लासिकल अनुबंदन सिधान वही मैंने आपने बताया कि आपको यह जो डॉग वाली जो स्टोरी थी यही पाउलो का कंडि तो आप वहां से यहां पर देख सकते हैं ठीक है एक जारावें प्रश्ण होगया बारहों में प्रश्ण की तरफ हम चले लेते हैं बारव प्रश्ण यह है कि अच्छे मानसिक स्वास्त के दो लच्छड़ बताएं अब कोई इंसान मेंटली अगर अच्छा हो उसका मस्तिक स्वास्थ हो तो उसके लच्षड क्या हो सकते आप कुछ भी लिखिए इस किताब को छोड़ दीजे उसे आप कुछ पिलिंग की बात कि जारी किर्यात्मक लेके लेक रुटीर की रियात्मक से होटाइव करते हैं。 ठीक है वो अपने सारे का मच्छिस करता है नीमी दिंचरिया मतलब सुबह साइस टाइम से उठना खाना बीन नहाना दोना यह सारी चीज़े करते हैं कौन जिसका मस्तिस्क सुष्थ हो नेक्स बात करेंगे साथारता सीसू से जन्म से च्श Hayır वर्स तक चलती है रहा यह जन्म चलने या बोलना सीख जाता है सुपड़ा बताता चाना दोस्तों चौन कचे ना क्चशना प्रस नहीं वीडियो को खथा करना है और चौत्या प्राइन है बाल यावस्ता की विसेस्ता कि बताई दोस्तों मैं आप प्रतादू कि यह इतना ज्यादा important है कि एक प्रशन आपसे हमेशा आएगा आठ नमर में जो चारो विसेस्ता है ना उसके जरूर पढ़िएगा चौनवा प्रशन देखते हैं फौर्टीन्थ नंबर बाल ल्यावस्ता की विस्था बताईए अब जब बाल ल्यावस्ता की बात करेंगे तो आपको बाल ल्यावस्ता में आपको उम्र याद रखना पड़ेगा क्योंकि जब आपको एज याद रहेगा आठाए बहुत प्रशन पूछते हैं जो छह से 12 साल के बचे होंगे ना वहितनी आपसे सवाल पूचेंगे ऐसा है तो कैसे है मतलब जिग्यासा उनकी बहुत प्रशन पुरेंगे जिग्यासा की प्रवल्धा आत्मनिर भर्था की बाहुना मतलब उन से कहो कि हम नहाला दे म नहीं मैं नहाला हूँ नहाल होगा मतलब खुद से आत्म देबढ़ता की भावना उनके अंदर आने लगती है बाले आवस्ता में आप किसोर आवस्ता में सिक्षा का स्वरूप क्या होना चाहिए किसोर आवस्ता मतलब टीनेज की बाद ही जाई किसोर आवस्ता में एक सिच्षक द्वारा कैसे सिच्छा देनी चाहिए वही बात फिर से आप यहां गई है सारीक्स इच्छा सांगरात मानसिक भासा तो यह सारे प्रेश्ट दोस्तों इस वीडियो को यह खतम करेंगे आवस्ताले बीएट फस्तियर के सेकेंड पेपर के हमने प्लीज दोस्तों कमेंट में अपनी राय जरूर दें फीडबैक जरूर दें और प्लीज अगर आप इस तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जुड़ जाईए और हाँ सब्सक्राइब नहीं किया थीरे से लिंक कॉपी करके अपने कॉलेज ग्रूप म